Hello friends, welcome back to my channel. So आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं चिकन की रेसिपी। तो वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे हमने कुछ प्याज जो है बारीक कट कर लिए, लहसुन लिया है और भी सारी चीज़ें ली हैं जो हम आपको यहाँ पे अब बताने वाले हैं वीडियो के आगे। तो सबसे पहले उसके लिए कुकर गरम करेंगे, तेल गरम करेंगे। उसके बाद तेल जब गरम हो जाएगा तब लौंग इलायची, उसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा लहसुन। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा अदरक भी ऐड कर सकते हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट भी आप ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद जीरा पचफोरन, उसके बाद थोड़ा सा तेज़पत्ता, और इन सभी चीज़ों को अच्छे से जो है आ, सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से भून जाएंगी वैसे ही डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। और आ, काली मिर्च डालने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा प्याज ऐड करेंगे। प्याज ऐड करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे कि प्याज को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और वीडियो ज़रूर बताइएगा कि आज का वीडियो कैसा था। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि हमने खड़ा लहसुन भी लिया है। खड़ा लहसुन जो है ऑप्शनली है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आधा छोटा चम्मच नमक भी ऐड करेंगे ताकि जो सारी चीज़ें हैं वो अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पे नमक भी ऐड करेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, जैसे कि देख सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से गलाएंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आधा छोटा चम्मच मतलब यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स मसाला और मतलब स्वाद अनुसार। उसके बाद आधा छोटा चम्मच हल्दी। उसके बाद यहाँ पे जो चिकन है उसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद यहाँ पे आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। उसके बाद आधा छोटा चम्मच मिक्स मसाला ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और उसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे सबसे पहले एक पतीले में तेल डाल के उसको अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे जो हमारा जो चिकन है उसे अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे, देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे। अब यहाँ पे सारे चिकन्स को ऐड करेंगे। उसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको तब तक हमें अच्छे से आ, मतलब पकाना है जब तक ये थोड़ा सा जो है आ, मसाले के साथ भून ना जाए। उसके बाद हम आगे की जो भी चीज़ें हैं वो ऐड करेंगे। तो यहाँ पे अब हमारा जो चिकन है वो आ, हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमने जो प्याज गलाया था वो यहाँ पे ऐड कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आ, मसाला ऐड करेंगे जो हमने अलग से रखा था। मसाला थोड़ा सा हमने कम लिया है, ठीक है, तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा करके ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मिक्स करने के बाद जैसे हल्का बॉयल होने लगेगा तब यहाँ पे हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद जो है इसको अच्छे से पकने देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे आ, हमारा जो chicken है वो बन के तैयार हो चुका है। तो ये कुछ है हमारी सर्विंग। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care and safe.